जब से मनुष्य इस पृथ्वी पर आया है, तभी से उसके मन में अनेकों प्रकार के प्रश्न उत्पन्न होते रहे हैं। छोटे प्रश्न, अगर मैं कहीं हारने गया और जीत गया तो मैं हारा या जीता? मोटे प्रश्न, जहर एक्सपायर होने पर और जहरीला हो जाता है या कम जहरीला? सीधे प्रश्न, जब पहली बार घड़ी बनी तो कैसे पता लगा कि उस समय समय क्या था? उल्टे प्रश्न, किसी मच्छर ने मेरा खून चूसा और उसको मैंने मार दिया तो मैंने अपना खून बहाया या मच्छर का? टेढ़े प्रश्न, अगर अलग अलग देश में अलग अलग समय होता है तो इसका मतलब ये नहीं हुआ कि हम प्लेन से टाइम ट्रेवल कर सकते हैं। मेरे प्रश्न, मेलोडी इतनी चॉकलेटी क्यों है? दिमाग वाले प्रश्न, शराब पीकर गाड़ी चलाना गैर कानूनी है तो बार के बाहर पार्किंग स्पेस क्यों दी जाती है? बिना दिमाग के प्रश्न, अगर दो जुड़वा भाइयों में से एक भाई ने दूसरे भाई को बदसूरत बोला तो क्या वो खुद को ही बदसूरत नहीं बोल रहा? हंसी वाले प्रश्न, अगर हम किसी के मरने की प्रार्थना करते हैं तो ये प्रार्थना एक दिन पूरी क्यों हो जाती है? रोने वाले प्रश्न, अगर किसी का एक ही हाथ है तो पुलिस उसको हथकड़ी कैसे लगाएगी? जानदार प्रश्न, अगर कोई तोतला है तो क्या वो सोचते समय भी तोतला सोचता है? बेजान प्रश्न, शराब में नींबू निचोड़ के पीने से नशा चढ़ेगा या उतरेगा? लंगड़े प्रश्न, जब हवा चलती है तो चलना शुरू कहाँ से करती है? बिना सिर वाले प्रश्न, अगर दो बिना हाथ वाले इंसान आपस में लड़ जाएं तो भी क्या हम इसको हाथापाई कहेंगे? बिना पैर वाले प्रश्न, अगर किसी इंसान की उंगलियां ही नहीं हैं तो उसकी सगाई में अंगूठी कहाँ पहनाई जाएगी? प्रश्न ही प्रश्न, अनेकों प्रश्नों से हम घिरे रहते हैं। मानो इंसानी जिंदगी खुद ही एक प्रश्न हो। कई प्रश्नों के उत्तर मनुष्य ने अपनी बुद्धि के बल पर खोज निकाले। वहीं कई प्रश्न ऐसे भी थे जिनके उत्तर आज भी हमें नहीं मिल सके। 2015 में तो कुछ ऐसा घटित हुआ कि हर किसी की जुबान पर एक ही प्रश्न था और ये प्रश्न इतना महत्वपूर्ण हो गया कि लगने लगा कि अगर इस महत्वपूर्ण प्रश्न का उत्तर ना मिला तो मानवीय सभ्यता नष्ट हो जाएगी। इस प्रश्न का उत्तर ना मिला तो पक्षी चहचहाना छोड़ देंगे, बादल बरसना छोड़ देंगे और सूर्य प्रकाश देना छोड़ देगा। प्रश्न था, कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा? फिर दिन बीते, रातें बीती, महीने बीते, साल बीते और साल 2023 में एक फिल्म आई Adipurush, और पता चला कटप्पा टाइम ट्रेवल करके भविष्य में चला गया था और उसने Adipurush देख ली थी और देखते ही उसने बाहुबली को मार दिया।
ये क्या है?
देखो, अब मैं एक सच्चाई बताने जा रहा हूँ। जिन्होंने कभी Ramayana को पढ़ा नहीं, वो ये सोचते हैं कि जो रामानंद सागर जी की Ramayana है, वो एग्जैक्टली Ramayana को पढ़ के डायलॉग टू डायलॉग वैसे रखकर सेम टू सेम बना दी गई है, पर ऐसा नहीं है, उसमें भी बदलाव है। तो Ramayana हो, महाभारत हो, जब भी ये दोबारा बनेगी उसमें थोड़ा बहुत बदलाव होगा ही, और इसमें कुछ गलत भी नहीं है। उदाहरण से समझो, मेरे गुरुजी से किसी ने पूछ लिया कि देवी देवता और भगवान में क्या अंतर है। गुरुजी चाहते थे कि मैं इस प्रश्न का उत्तर दूं, और पूछने वाला चौदह साल का लड़का था। मैंने उससे कहा, तुम फिल्म्स देखते हो, उसमें एक हीरो होता है और एक सपोर्टिंग एक्टर होता है। भगवान हीरो के समान है और देवी देवता सपोर्टिंग एक्टर्स के समान है। मैंने इतना कहकर जब अपने गुरुजी की ओर देखा तो मुझे समझ आ गया कि उनको मेरी बात बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। तो मैंने आगे कहा, जैसे हीरो के बिना फिल्म बन नहीं सकती, उसी तरह भगवान के बिना संसार भी बन नहीं सकता। सृष्टि बनाने वाला, चलाने वाला भगवान है और जो देवी देवता हैं वो भगवान की शक्तियों से उत्पन्न हुए, परंतु वो भगवान पर ही निर्भर हैं। पूरा उत्तर सुनकर मेरे गुरुजी संतुष्ट थे। तो ये जरूरी है आज की जनरेशन को आज की भाषा में अपने इतिहास को बताया जाए। शायद यही प्रयास इन लोगों ने किया, पर यह एक्सपेरिमेंट बड़ा अजीब था। Adipurush मूवी में क्या अच्छा था क्या बुरा, ये जानने से पहले ये जान लो। लोग इस मूवी को क्रिटिसाइज कर रहे हैं कि रावण के दस सिर ऐसे ना दिखाकर इनको दो मंजिला बना दिया गया है। तो बता दूं, कंबोडिया में कुछ ऐसे आर्ट्स भी मिले हैं जिसमें रावण के सिर ऐसे ही दिखाए गए हैं। और तो और इस फिल्म के डायरेक्टर OmRaut ने हिंदू और इंडियन कल्चर पर एक बेहतरीन फिल्म बनाई थी जिसका नाम है तानाजी, और आज लोग इन्हीं डायरेक्टर को एंटी हिंदू कह रहे हैं उनकी फिल्म Adipurush के लिए। तो जानते हैं Adipurush के पीछे इनकी मंशा को। आप देखो इस फिल्म के डायलॉग राइटर ने क्या कहा था।
जो Ramayana लोगों ने सुनी है, पढ़ी है, देखी है, एग्जैक्टली वही Ramayana है, कुछ भी अलग नहीं है।
बिल्कुल नहीं किया।
और अब जानते हैं सच। फिल्म में डायलॉग है, जानकी यानी सीता माँ भारत की बेटी है, तब भारत शब्द था ही नहीं। नेपाल में 80% हिंदू रहते हैं और इस एक मूवी के इस डायलॉग के कारण नेपाल में सभी इंडियन मूवीज को बैन कर दिया। तो आते ही इस मूवी के कारण एक बहुत बड़ा नुकसान हुआ। सबसे बड़ी बात, all Indian cine worker association ने मोदी जी से अपील की है कि इस फिल्म को बैन करो। आज तक किसी भी फिल्म के लिए all Indian cine worker association ने ऐसा नहीं कहा। और तो और लोग कहते हैं फिल्म देखकर कुछ ऐसा लगता है मानो आप अंजलि की अपेक्षा करके फिल्म देखने गए हो और फिल्म देखकर आपको पता चलता है अरे ये अंजलि नहीं बल्कि ये तो पतंजलि है। तो जानते हैं ऐसा क्यों? श्री राम का हंसमुख चेहरा ही गायब है, राम जी के लुक्स कम और जीसस क्राइस्ट के ज्यादा लग रहे हैं। सीता माँ श्री राम का नाम अपने मुख से ले रही हैं, उनको राघव कह रही हैं, जबकि सीता माँ श्री राम को प्रभु कहकर संबोधित करती थी, उनका नाम अपने मुख से नहीं लेती थी। और एक और सीन में तो लक्ष्मण जी हनुमान जी के साथ केबीसी केबीसी खेलना शुरू कर देते हैं, वो भी व्हाट्सएप फॉरवर्डेड जोक्स के साथ। लक्ष्मण हनुमान जी से पूछते हैं कि पांच मजदूरों ने मिलकर एक महल दो महीने में बनाया तो तीन मजदूर कितना समय लेंगे? और इस पर हनुमान जी कहते हैं कोई समय नहीं लगेगा क्योंकि महल तो बन चुका है। दूसरा प्रश्न लक्ष्मण जी हनुमान जी से करते हैं कि एक व्यक्ति तीस दिनों से सोया नहीं फिर भी वो स्वस्थ है कैसे? इस पर हनुमान जी कहते हैं क्योंकि वो रात में सोया। और तीसरा प्रश्न, एक तोता और उसके दो बच्चे नदी पार कर रहे हैं। जैसे ही वो नदी के पास पहुँचे, एक बच्चा बोला, हम चारों ने नदी पार कर ली, अब थे तो वो तीन ही, तो बच्चे ने चार क्यों कहा? इस पर हनुमान जी कहते हैं, बच्चा है, कुछ भी कह सकता है। अब ये बताओ, ये प्रश्न Ramayana में कहाँ है और हनुमान जी ने ऐसे उत्तर कब दिए, ये तो राम ही जाने। अब कपड़ा तेरे बाप का वाले डायलॉग से पहले क्या हुआ वो तो किसी ने नोटिस ही नहीं किया। यहाँ पर लिटरली दिखाया गया है हनुमान जी डर गए। मतलब हमें आज तक बताया गया कि अगर तुम्हें डर लगे ना तो तुम हनुमान जी का नाम ले लो, तुम्हारा डर भी डर के भाग जाएगा। और उन हनुमान जी के चेहरे पर डर के भाव, और फिर तो वो चीखते भी हैं। और इसके बाद हनुमान जी के मुख से निकलवाया गया, कपड़ा तेरे बाप का, तेल तेरे बाप का, आग तेरे बाप की और जलेगी भी तेरे बाप की। इस पर सफाई देते हुए इसके राइटर कहते हैं,
का जलेगी भी तेरी बाप की। ये तो रावण के लिए बोल रहा है। रावण के लिए हमारे मन में कुछ अत्यधिक स्नेह नहीं जाग उठा है, अचानक मैं देख रहा हूं।
अब कोई इन्हें समझाए, बोला तो रावण के लिए जा रहा है, पर वेदों के ज्ञाता स्वयं भगवान शिव के आंशिक अवतार श्री हनुमान जी के मुख से ऐसी भाषा आप कैसे बुलवा सकते हो? और तो और हनुमान जी के लिए इन्होंने कहा,
बजरंग बली दार्शनिक बातें नहीं करते, बजरंग बली भगवान नहीं है, भक्त हैं, हमने उनको भगवान बनाया। बात
खैर अब ये डायलॉग बदल कर कर दिया गया है, कपड़ा तेरी लंका का, तेल तेरी लंका का, आग तेरी लंका की और जलेगी भी तेरी लंका की। इसके अलावा हनुमान जी का एक और डायलॉग है, जो हमारी बहन को हाथ लगाएगा हम उसकी लंका लगा देंगे। और अब ये बदल कर कर दिया गया है, जो हमारी बहनों को हाथ लगाएगा हम उसकी लंका में आग लगा देंगे। परंतु सच ये है, हनुमान जी सीता माँ को माँ मानते हैं, ना कि बहन। वहीं अच्छी बात यह है, कम से कम इन्होंने डायलॉग बदले तो। और अगर रावण बने SaifAliKhan की एक्टिंग असली रावण देख लेता तो रावण खुद की खुशी से ही खुदकुशी कर लेता। एक तो रावण जलालुद्दीन खिलजी, नहीं नहीं जालुलुद्दीन खिचड़ी बना दिया है। अब ये रावण का शिव तांडव ही देख लो। और रावण की सोने की लंका जो देवता कुबेर से छीनी गई थी को जलने से पहले ही कोयले की लंका दिखाया गया, एकदम काली। विभीषण की पत्नी को तो जानबूझकर कपड़े बदलते भी दिखाया गया। Ramayana भक्ति से भरा ग्रंथ है और मैं नहीं जानता उसमें ऐसे सीन क्यों डाले गए। और इवन सीता माँ के जो कपड़े हैं वो भी ठीक नहीं लगे। सीता माँ को हमने सिर ढके ही देखा है। राम जी, लक्ष्मण जी और हनुमान जी तो कहीं कहीं जूते पहने दिखे और रावण को तो टी शर्ट ही पहना दी। रावण जो वेदों का ज्ञाता था, शिव भक्त था, बुद्धि के बल पर एक ब्राह्मण था, वो इस फिल्म में चमगादड़ को मांस खिला रहा है, गिटार बजा रहा है, जबकि ब्राह्मण तो मांस को छूते भी नहीं थे। Ramayana में हनुमान जी पूरा पर्वत ही उठा लाते हैं क्योंकि वो संजीवनी की पहचान नहीं कर पाते। वहीं मूवी में दिखाया गया कि हनुमान जी पूरा पहाड़ इसलिए उखाड़ लाए ताकि आज एक मूर्छित हुआ है, कल दूसरा होगा, तो स्टॉक में रख लो सारी संजीवनी बूटी। श्री राम और रावण के युद्ध की कोई सेंस नहीं बनती। राम जी को एक राक्षस गले से पकड़ रहा है, हवा में उड़ा रहा है, और तो और युद्ध रात में हो रहा है, जबकि सूर्यास्त होने के बाद युद्ध होता ही नहीं था। जटायु को श्री राम से बात करने से पहले ही मार दिया गया, जबकि असल में श्री राम को जटायु ने ही बताया था कि रावण सीता जी को ले गया है। रावण के पास पुष्पक विमान था जो उसने देवता कुबेर से छीना था, और फिल्म में पुष्पक विमान की जगह कोरोना फैलाने वाले चमगादड़ पर बैठकर रावण आता है और रावण सांपों से मसाज करवाता है। और अब वो बात जो दिल को सबसे अधिक दुखाएगी, रावण आता है, सीता जी को उठा ले जाता है और श्री राम और लक्ष्मण चुपचाप खड़े देखते हैं। इतने कमजोर भगवान कौन सी Ramayana में हैं? और जानते हो डायरेक्टर ने कहा था,
हमारे हनुमान जी के लिए Adipurush के हर शो में एक सीट आप खाली रखें।
और अगर ये सीन हनुमान जी देख लेना तो एक पहाड़ उठाकर इनके ऊपर फेंके। खैर मैं तो कहता हूँ सारी सीट्स ही खाली रख दो। मूवी में दिखाया गया रावण की जब बॉडी बदलती है तो रुद्राक्ष भी टूट जाता है। असल में रावण शिव भक्त था और वो ऐसा कर ही नहीं सकता। रावण ने जब तपस्या की तो ब्रह्मा जी ने उसे वरदान दिया, ना कोई देवता ना कोई गंधर्व यक्ष आदि तुम्हें कोई नहीं मार सकेगा। फिल्म के ब्रह्मा जी ने वरदान दिया, वो बोले तुम्हारी मृत्यु ना दिन में होगी, ना रात में होगी, ना जल में होगी, ना वायु में होगी, ना धरती पे होगी, ना आकाश में होगी, ना किसी देवता के हाथों से तुम्हारी मृत्यु होगी। अब ये वरदान त्रेता युग के रावण को नहीं, सतयुग के हिरण्यकश्यप को मिला था। रावण और हिरण्यकश्यप में अंतर ही नहीं कर पाए ये लोग। अंत में कुंभकर्ण और हनुमान जी की लड़ाई तो बहुत ही अजीब लगी। दोनों लड़ रहे हैं, फिर श्री राम पीछे से कुंभकर्ण को तीर मार देते हैं, जबकि उस समय लड़ाई का ये नियम था, दो योद्धा जब लड़ रहे हैं तो तीसरा योद्धा बीच में नहीं आएगा। मेघनाथ फिल्म में एक्वामैन की तरह टैटू लगा के आता है और भगवान राम से कहता है चुपचाप अपना तमाशा समेट और लंका से निकल, बहुत देख लिया तेरा बंदर नाच। मतलब बंदर नाच श्री राम। शायद ऐसे सड़क छाप डायलॉग के कारण ही Manoj Muntashir को पुलिस को सिक्योरिटी देनी पड़ी। घर का भेदी लंका ढाए, इस कहावत के पीछे की कहानी ये है कि रावण के पास अमृत था जिसको रावण अपनी नाभि में छिपा के रखता था, और जब रावण को मारा जाता तो रावण अमृत पी के फिर जीवित हो जाता। विभीषण श्री राम को बताता है कि आप रावण को नाभि में मारो। फिल्म में रावण मारा तो गया, परंतु कैसे, इसका उत्तर फिल्म में दिया ही नहीं। बस तुक्के से राम जी नाभि में तीर मार देते हैं। इसके अलावा भी बहुत गलतियां हैं फिल्म में, पर सबसे अच्छी बात यह है अंत में ये फिल्म खत्म हो जाती है। हो सकता है इस फिल्म को ऐसा बनाने के पीछे इसकी मंशा यही हो कि आज की जनरेशन को ये अच्छी लगे, परंतु अब जो मैं कह रहा हूँ उसको ध्यान से सुनो और नोट कर लो। हमने आज की जनरेशन को श्री राम के संस्कार देने हैं, ना कि श्री राम को आज की जनरेशन के संस्कार देने हैं। आप फिल्म की कहानी बदले बिना भी इस फिल्म को बना सकते थे, परंतु आपने तो इतिहास बदलकर क्रिएटिविटी के चक्कर में वो दिखा दिया जो है ही नहीं। इसलिए ये मूवी ना तो अच्छी है ना बुरी है, बस मूवी झूठी है। अगर आप मूवी देखने जाओ तो अपना दिमाग घर पर रखकर जाओ, नहीं तो बड़ी पीड़ा होगी। और बाकी लोग इसको देखकर हंस भी रहे हैं और रो भी रहे हैं, और जो हंस रहे हैं भगवान राम उनको सद्बुद्धि दे। हरे कृष्णा।